हेलो फ्रेंड्स वा गत है आपका हमारे चैनल पोईंटर शोट पर और आज बात करते हैं कि Google My Business में अगर आपका एड्रेस चेंज हो जाता है आपका Office ऐड्रेस चान्ज हो जाता है तो गुगल My Business में एड्रेस कैसे चैंज करें क्योंकि Google My Business में अगर आपका प्रोफाइल अच् में गूगल लीस्टिंग नहीं लगाई हैं तो सबसे पहले आप हमारी वीडियो देख कर गूगल माई बिजनस में लीस्टिंग कैसे लगते है और उस पर पोस्ट कैसे करते हैं या उसकी रैंक कैसे कराते हैं ये जरूर करें और आईए हम आपको बताता हूं कि Google Google My Business में address change करने का बहुत ही आसान तरीका है। सबसे पहला method है आप Google My Business में login करें और edit profile पर click करगें अपना address change कर दें। दूसरा procedure है कि आप support section में जाकर अपना address change करें। मैं आपको पहले वाला method suggest नहीं करता। मैं आपको दूसरे वाला method suggest करूँगा। आप Google My Business के support section में जाकर अपना address change करें। यहाँ पर आप अपने Google My Business का जो dashboard है वहाँ पर आईए। यहाँ पर उपसंद दिया हुआ है help and support यह अप नया dashboard है पहले different होता था और इसके सबसे bottom में है contact us contact us पर जैसे आप click करते हैं यहाँ पर आपका जो business listed है वह दिख जाएगा और यहाँ पर आप अपना query लिखें। यहाँ पर तीन option आपको दिये हुए है chat का option है get a call का option है और email का option है आप किसी भी option के थुरू अपना जो Google My Business में address है वह change कर सकते हैं और मैं आपको first वाला चैट वाला option क्लिक करके continue करता हूं आपको business name डालना है अपना business address डालना है इसके बाद आपको URL डालना है जो आपका map का URL है website डालनी है submit पर क्लिक करें अब आप यहां पर देख सकते हैं कि चैट स्टार्ट हो गई है और इस चैट के थुरू जैसे जैसे मुझे instructions मिलेगी वैसे वैसे मैं आपको live दिखाता रहूंगा कि Google की तरफ से क्या instruction दिये जाते है address चेंज करने के लिए आप address चेंज करते time बेर साथा नहीं रखे क्योंकि अगर address change करते time अपने कोई गलती की तो हो सकता है अभी आपका business live वो थोड़ी देर बाद आपका business permanent suspend हो जाए और कभी भी आपका यह है लिस्टिंग रिकवर नहीं हो इसलिए जब आप लिस्टिंग में address चेंज करते हैं तो आपको बेर पेस्टेंज के साथ सावधानी के साथ address चेंज करना है और जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहां पर मैं चैट करते करते अपने business profile में address भी चेंज किया हूँ और अभी यह under review दिख रहा है जैसे ही यह process complete होगा तो उसके बाद address यहां पर दिखना start हो जाएगा address under process से बाहर आ जाएगा बट आप direct address change मत करें और address direct change करने से हो सकता है listing suspend हो जाए इसलिए आप address change करते time google support पर रहे और आप अपनी website में वही address डाले जिस address को आप change करना चाते हैं otherwise आपका listing suspend हो जाएगा अगर आप अभी तक अपनी listing को promote नहीं किये तो सबसे पहले listing का promotion जरूरी होता है और listing का promotion कैसे करें क्योंकि listing के promotion के बिना आपको listing से ज्यादा फाइदा नहीं होगा और listing का अगर promotion हो गया तो आपको बहुत अच्छे calls आएंगे कि मैं इस website का आपको performance दिखा देता हूं कि एक normal website से भी कितने अच्छे calls आ सकते हैं 100 पलस इस website से आ रहे हैं इस listing से आ रहे हैं अब मैं address Google चैट में में दे देता हूं अब आप देख सकते हैं यहां पर एक message आ चुका है मेरे पास की update हो चुका है आप यही procedure follow करके अपने Google my business का address change कर सकते हैं आप कोई दूसरा procedure फोलो नहीं करें एक procedure है कि आप direct edit कर दें दूसरा है कि आप Google चैट के थुरू या Google की support section है वाँ पर तीन method है एक chat एक email और एक phone call के support के थुरू आप अपना address change करें सबसे best second method है आप भी यही method यूज करके अपना address change करें अगर अभी तक आपने Google my business में लिस्टिंग नहीं लगाई है तो सबसे पहले आप हमारी वीडियो देखकर लिस्टिंग लगाए इससे आपको काफी बिजनस प्रमोशन होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो like comment and share जिरूर करें और चैनल को नए तो चैनल को सबस्क्राइब करें थैंक्यू